नमस्कार दोस्तों, आप लोग ग्रहों के बारे में सुना होगा। ग्रह मीन्स planets. आज हम ग्रहों का नाम और हर एक ग्रह के बारे में कुछ जानकारी पढ़ेंगे। मैं Shyla आप लोगों को स्वागत करती हूँ। बुध ग्रह अंग्रेजी में मरकुरी कहते हैं। बुध ग्रह सौर मंडल का सूर्य के सबसे निकट स्थित और आकार में सबसे छोटा ग्रह है। यह सूर्य की एक परिक्रमा करने में 88 दिन लगता है। 88 मीन्स 88 डेज। यह लोहे और जस्ते का बना हुआ है। लोहे मीन्स आयरन, जस्ते सिंक। शुक्र ग्रह, शुक्र को अंग्रेजी में वीनस कहते हैं। शुक्र सूर्य से दूसरा ग्रह है और छठवां सबसे बड़ा ग्रह है। शुक्र पर कोई भी चुंबकीय क्षेत्र नहीं है। चुंबकीय मीन्स मैग्नेटाइज्ड। और इसका कोई उपग्रह नहीं है। उपग्रह सैटेलाइट। शुक्र सौर मंडल का सबसे गर्म ग्रह है। गर्म मीन्स हॉट। पृथ्वी के बराबर आकार और बनावट होने के कारण, बनावट मीन्स टेक्सचर, इसे पृथ्वी की बहन कहा जाता है। अर्थ, भूमि नहीं तो पृथ्वी। पृथ्वी बुध और शुक्र के बाद सूर्य से तीसरा ग्रह है। आंतरिक ग्रहों से सबसे बड़ा ग्रह है। आंतरिक मीन्स इंटरनल। पूरे कायनात में धरती इकलौता ग्रह है जहां पर जीवन है। इकलौता means one and only. Mars, Hindi में मंगल ग्रह। मंगल ग्रह सौर मंडल में सूर्य से चौथा ग्रह है। इसे लाल ग्रह के नाम से भी जाना जाता है। लाल मीन्स रेड। मंगल ग्रह को युद्ध भगवान भी कहा जाता है। यह नाम अपने लाल रंग की वजह से मिला है। नेक्स्ट बृहस्पति, अंग्रेजी में जुपिटर। बृहस्पति सूर्य से पांचवां और हमारे सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। रोमन सभ्यता ने, सभ्यता मीन्स कल्चर, अपने देवता जुपिटर के नाम पर इसका नाम रखा था। बृहस्पति के उपग्रह गिनीमेड है। अब शनि ग्रह, that is Saturn. Shani सौर मंडल का एक सदस्य ग्रह है। सदस्य मीन्स मेंबर। यह आकाश में एक पीले तारे के समान दिखाई देता है। पीला मीन्स येलो कलर। यह सूरज से छठे स्थान पर है और सौर मंडल में बृहस्पति के बाद सबसे बड़ा ग्रह है। शनि के उपग्रह टाइटन है।
अब आया यूरानस। यूरानस को अरुण ग्रह कहते हैं। सौर मंडल में सूर्य से सातवां ग्रह है अरुण ग्रह। अरुण को बिना दूरबीन के आंखों से भी देखा जा सकता है। दूरबीन मीन्स टेलीस्कोप। अब आया वरुण। वरुण ग्रह को अंग्रेजी में नेपट्यून कहते हैं। सौर मंडल में सूर्य से आठवां ग्रह है वरुण ग्रह। वरुण सूर्य से बहुत दूर स्थित है। वरुण को नीला द्रव्य भी कहा जाता है। नीला द्रव्य मीन्स ब्लू लिक्विड। ओके, ध्यान से पढ़ लीजिए। धन्यवाद।